लखनाव से शिवानी हमारे साथ स्वागत है शिवानी नमस्ते माम जी नमस्कार मैं मेरे पैर में स्वाइल एरिया है तो उसके लिए कोई अच्छा बच्छा देखो है तो बड़ा मुश्किल है अगर आप समझ जाएं तो और खतरनाग भी बहुत है और समझना बहुत जरूरी है जब तक आप समझे नहीं उसका यूज नहीं कर सकते आप समझ लिए आपने मेरी बात आप है लाइन पर देखे बच्छा एक आता है धतूरा सफेद ये जहर है बड़ा खतरनाग पॉईजन है धतूरा सफेद जरा सा ले ल खरीद लीजे पचास ग्राम खरीद लीजे और इसके समझ लीजे खूब आउवला ले लीजे अपनी जरूरत के हिसाब से इसका पॉडर बना लीजे और एक चमच आउवला और दो पीस इसके धतूरा सफेद के चबाएं और एक चमच आउवला खाएं और दोत्रल दोतर आउवला सफेध ही लेना काला मत लें न वो और भी ज़्यादा खतरनाक है समझे नहीं तो कोई भी ये निसका को इसका कोशिच ना करे हैं इंताही खतरनाआग ज़हर है ये तो ये आप इस्तमाल करें दो दो दाने बिलकुल ये मिर्च जैसे होते हैं मिर कि दाने में तो मिच्ची लगती है इसमें जायका नहीं होता है लेकिंग खतरनाग बहुते हैं दो दाने चबाएं एक चम्मा चांवला खाएं और गरम पानी पिया करें पांच बार दिन में और एक महीने तक ले फिर हमें दुबारा कॉंटक करें हम से बात नहीं हो सके तो हम कि अध्राद से रंजीत थो है में वी देडिया, सवागत है रंजीत आनामकर कम जायकर तक रिएश में है कममर में तक्लिट है कहा पर कंमर में filters थेृन थे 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 कह यहां थे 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 विस अध्यान वल्यावजा में कूमर की बाध थिर यह व्य चालस को फे श़िग पूरी हड्डे में आवाज भी आता है और पूरा श्रीष बहुत जगड़ जाता है ठीके ठीके आप देखिए डाक्टर की अथियाद भी मानें और बजन भी निए उठाएं मेरी भी एक बात मानने के वेस्टर ट्वालेट ये कुर्सी वाला हमारे घरों में नहीं हो तो हमें लगवा लेना चाहिए क्योंकि हर घर में एक मरीज ऐसा होता है और बस यह एतियात है अब आपको लेना है गौन सिया काला गौन ये मुश्किल से मिलता है नकली भी बहुत मिलता है असली लेना है रामेडिरिल लेना पिसा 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 कोई दे तुम बना कर दो बिलकु ये विश्वास मत करो असली गौन सिया जो ब्राउन कलर का होता है और जायके में इतना कड़वा होता है कि अगर एक चुटकी आपने जबान पर रख लिया तो बगएर कुछ मीठा खाए आपकी जबान कड़वी रहेगी चाहे दो दिन हो जाएं तो ये इसकी पहचान है ब है तो जूस से भी ले सकते हैं सबसे फाइदा करता है सबर करना पांच दिन आट दिन दस दिन में फाइदा शुरू करता है लेकि जब करना शुरू करता है तो पिर आदमी सोचता है कि मेरा दर्द कहां गया वजन नहीं उठाएं डॉक्टर की हिदायत पर अमल करें और हां जी नहीं बोलिये हां जी नमस्कार हां जी मेरे को खिंके लोगताती है उमर मेरी 40 साल है हां जी मजला दुखांसा रखता है जी बटा देखो खिंक आने वाले को इस वत बहुत ऐतियात करनी चाहिए और खटी चीज़ा छोड़ देनी चाहिए गरम पानी पांच बार पी बीधना जी अरजी तोर पर भी या बताता हूं मस्तखिल तोर फ्स्वल पर विलाज बताता हूं और ड़किये आप लीजे असी गरम है उन्rates एक कि फिर जाती है तीस गिराम मिलाके पाउडर बनाएं और इसमें एक चम्म सुबा निहार मुझ खाया करें और गरम पानी पीए पांच बार ये घरेले नस्का है वैसे इस वक्त हर शास को चाहे वो रोगी हो या निरोगी हो उसको एक दवा के बारे मैं बोलता हूँ क्यों कि ये इम् इम्मनिटी है या नहीं है उसको एक खुराग शरूर खानी चाहिए ताके हम जो इस वक्त माहौल चला पूरी भारत का ही नहीं बनके पूरी दुनिया का एक साट वाइरस का माहौल है ये इम्मनिटी की दवा है एक रोटी कम खाएं अगर हालात नहीं है लेकिन एक लेकिन यह अपनी हिफाजत करना अपने आपको सुरक्षित करना अपने बुजर्गों को अपने घरवालों को सुरक्षित करना बेंतहा जरूरी है जोदपूर से बहादूर सिंग हमारे साथ स्वागत है आपका हांजी सवाल करें अपना और मेरा नजद दवी हुई है कमर में च़स करते हैं और कमर में धर गरती है अपनी आयू बताना चाहें तो बता दीजे तो आपको मैंने जवाब दिया था है जवाब तो मिला होगा मेरी मेरी और से आपको जवाब मिला होगा न बहुत आप समझ लें कोई कोई गलती श्या जो है इसा क्वाइब बहुत खतरनाक है इसकी इससे दवाएं बनती हैं तो इसको एक दिन में आदा गिराम से जादा ने ले सकते एक बार में और दिन में दो ही खुलाक ले सकते लेकिन इसके बिश्रण के साथ आप एक गिराम सुबा एक गिराम शाम ले सकते ये आप शुरू करें थोड़ा सबर करें थोड़ा सयम रखें ये निसका खतम होते होते आपके सारे रोग हरना इसका काम है वगवान से मदद मागें और जमीन में ना बैठें वेस्टन ट्वाइलेट का प्रियोग करें तो निरोग हो सकते हैं तो बिल्कुल देखिए अभी थोड़ी सी जल्दबाजी आपने दिखा दी है अभी दस दिन पहले ही आपकी बात हुई है आपने नुस्के जाने थे और फिर से आपने कॉल किया तो थोड़ा सा आप सब्र रखिए सयम रखिए क्योंकि दीरे-दीरे करके ही दर्श को रिलीव मिलता है एक दम से बिलकुल पाइदा नहीं मिलेगा ये कोई पेन किलर नहीं है कि आपको कुछी घंटों म यहाँ पर बता ही रही है अगर आप लोग अपने हर एक रोग को जरसे खत्म करना चाहते हैं तो चार से पांच महिने आपको देने होंगे देखिए इतने बड़े-बड़े रोग आपको हो जाते हैं आप जीवन भर अगर दवाईयों का सेवन नहीं करना चाहते हैं तो आप हर एक बात नो डाउन कर पाएं आई ये बात करते हैं अगले कॉलर से हमारे साथ अभिनाश है बिलासपुर से स्वागत है अभिनाश जी कि अधाव अभिनाश जी मेरी प्रॉब्लम यह है कि मेरे पिता जी 67 यह ओल्ड है अभिनाश जी कई दवाएं हैं जिनके रिजल्ट बहुत अच्छे जिनको भी इस तरह की परिशानी ज्यादा उम्र में होती है वह एक नस्खा तो यह है कि आप एक आता है जैतून का एस्टेक्ट एस्टेक कहते हैं रसायन को जैतून का एस्टेक किसे जैतून का नमक हम गाउं की जबान में कहते हैं यह जरा मुश्किल से मिलता है और यह ले लिए और दो चुटकी में जितना आए एक ग्लास पानी मिलाकर रात को उन्हें पिलाया करें और जरुद पर दिन में भी दे सक अगर आप यह ले लेंगे तो बहुत आसानी से उनको फाइदा होना मुम्किन है तो बिल्कुल अविनाज जी पाइदा जरूर हो जाएगा लेकिन उसके लिए अपना लिजएगा अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हैल्प लाइन नंबर पे आप contact कर सकते हैं 24 hours कभी भी आईए बात करते हैं अगले caller से अजमेर से हमारे साथ जड़े हैं स्वागत है आपका लगता है आपसे हमारा समपर्ट तूट गया है कोई बात नहीं परिशान बिलकुल नहीं होना है हम जानते हैं कि आप लोग परिशान हो जाते हैं कि हकीम और डॉक्टर्स की एक पूरी टीम बैठी हुई है जो बहुत इत्मनान से आपकी बाते सुनती है आप लोग सारी बाते उनसे बहुत अराम से कर सकते हैं यहां पर समय का अभाव होता है इसलिए आप लोगों से कहा जाता है कि जल्दी जल्दी अपना सवाल कीजिए और कॉप कर सकते हैं नाम बतायी है जीविशना नम परवीना ने भी है जी पर्वीना जी सवाल आपका इसल grown बताये बच्छा बताये साथ आट अल्याव अगर्श्दै जी everybody once the world comeilage ज़ा इयए व्राव जजाकर बताईए, बताईए, क्या खिद्मत है, जी है किम साथ मेरे उम्रह 14 साल है, और मुझे वह वाइड इस्टारिस्टी प्रॉब्लम है, साफिर पानी, शादी हो गई आपकी, नहीं साथ, जल्दी होने वाली है, उसके साथ है, पांच आश्टारिस्टारिस्टारिस्टा जल्दारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस्टारिस् ये कुटे मुदाफियत कहते हैं हम लोग अर्दू में और हिंदी में कहते हैं रोग पिती रोधक शक्ति का कम होना और इम्मुनिटी को इंग्लिश कहते हैं इंग्लिश में कहते हैं इम्मुनिटी का कम होना तो इसके लिए माजून आरके लें पांच महीने लगा था सुबह एक चम्मच शाम एक चम्मच और इसमें गरम पानी पीना आपके लिए बहुत बहतर है और जो खुवातीन को महीलाओं को खटी चीजे पसंद है वो इलाज के दौरान उना छोड़ देना चाहिए तो वो ठीक हो सकते हैं और यह जो इन्फेक्शन वगरा है इसके लिए आप एक तवा आती है कलोंजी का नमक कलोंजी का नमक या एस्टेक कलोंजी या रसायन कलोंजी कह सकते हैं आदा ग्राम आप पानी में मिलाकर रोदाना एक बार पिया करें और चंद खुराकें लेंगे तो आपका ये परिशाने भी ठीक होना मुम्किन है